सन 2017 में जिस समय प्रदेश में योगी सरकार बनी तो प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी और प्रदेश के मुख्या योगी आधित्यनाथ ने सक्षामित्र के मामले को लेकर एक मैनिफेस्टो जारी करते हुए कहा था कि हमारी सरकार सक्षामित्र के मामले का महज तीन महीनी में सम समाधान नहीं हुआ है प्रदेश सरकार दौरा एक कमैठी गठित की गई जो लगातार बैठक पर बैठक करती रही लेकिन अभी तक कोई समाधान नहीं निकाला है जिसके चलते सक्षामित्र बदहाली की आसू बाहर रहे हैं तमाम ऐसे सक्षामित्र हैं जो कि अपसाद और प लेकिन जिस तरह से गोहना पत्र में कोई विवस्ता नहीं की गई है उससे निरासा मिली है और खासकर में सच्छामित्रों को लेकर करके सरकारने क में को उमित ही चुणाव से पहरे साच्यामित्रों시고 सवाथ 2 दो जैर् assure ने जी विवताथ उश्तिन्पाध गरमे से बहुक्त पत्र क् quarantine बुना पत्र ने कि स्कोड्व से इततार उसमें कहा ता कि तीन मेने के औंदर चमत प्रिस्चाना का समधार करेंगे जहां कि मैने सैना मों साथ साल honor को भसतां की गई है इस सरक्राइच तो हमसा है नहीं लग रही है जिससे सरक्राइच हमारी साथ काम कर रह tuna है पिछले द Annika जो समक कर्म गटना है हो रही है हमारे जन्पता आगरा हम पिछले दो महीने में चार हमारे सच्चामित्र अतात हुए हैं तो इससे सच्चामित्र बड़ा हतास है निरास है सरकार की तरफ लगातार उम्मीद करके देख रहा था वो कि सरकार कोई अच्छा करेगी हमारे जीवन को ले करके लेकिन आज तक कोई ऐसा कोई निर्ण नहीं लिया गया है इससे साफ है कि लगातार जिन स्कुलों को चलाने में सक्षा मित्र ने अपना पूरा जीवन लगा दिया उसकी बावजूत भी उन्हें समान नहीं मिल पा रहा है सक्षा मित्र लगातार समान बेतन समान अधिकार की बात कर्टे चले आ रहे है देखना होगा कि क्या यह सरकार इस मामले में कोई कतम उठाती है या नहीं डीजी महाराजा नियूस के लिए आशिश पाराशर की रिपोर्ट